उत्तर प्रदेश ने abhuday एक स्कीम चलाई है जिसमें जो बच्चे बाहर पढ़ने जाते हैं और किसी फाइनेंशियल वजह से वो नहीं जा पाते तो वो घर बैठे या फिर अपने आसपास के ज़िलों में उनकी जो सूचना, जो सूची है ज़िलों की वो जारी कर दी जाएगी, वहाँ पे अपना जो है पढ़ाई कर सकते हैं। तो इसका abhuday नाम से इसका रखा गया है। तो इसके लिए हम जो ये वीडियो बना रहे हैं इसमें थोड़ी सी आपको अपडेट दे देंगे इस बारे में। अभी जो ऑफलाइन है वो पेपर बारह बजे से चलेगा, आज बारह बजे से, और जो ऑनलाइन है उनकी डेट जल्दी आएगी। तो अगर कोई ऑफलाइन पढ़ना चाहता है तो ऑनलाइन में, ऑफलाइन में जहाँ जहाँ पे मंडल दिए हुए हैं वो दिखा देंगे हम, ठीक है। तो UPSC, UPPSC प्रीलिम्स के बारे में अगर तैयारी करनी है तो इसके लिए सही है, UPSC, UPPSC मेंस के लिए सही है, UPSC, UPPSC इंटरव्यू कैसे होंगे NDA के बारे में, CDS, JEE, NEET और ये तो सब ऑफलाइन हो गए आपके NEET तक। और other competitive examinations UP triple S C, TET, PO और भी हैं इसमें अंदर, ये ऑनलाइन के लिए है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। जब आप इस लिंक पे क्लिक करोगे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दो लिंक दूंगा जिसमें Registration होगा। Registration में थोड़ी सी डिटेल आपको फिल करनी होगी, वो फिल कर लेना। उसके तुरंत बाद आपको नीचे दूसरी लिंक होगी Login वाली, उस पर जाके अपनी ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर डालना और तुरंत बता देगा वो जो भी स्टेटस होगा आपका, ठीक है। तो सारी चीज़ें इसमें हम क्लियर करेंगे। तो सबसे पहले रजिस्टर कर, रजिस्टर करना, नीचे जो लिंक दी हुई है डिस्क्रिप्शन में वहाँ पे जाके सेलेक्ट एग्जामिनेशन का थोड़ा सा ऑप्शन खुलेगा, यहाँ पे से ये छांट लेना, आप ऑफलाइन करना चाहते हो वहीं पे जाके क्लास करना या फिर ऑनलाइन। जो क्लास होगी वो मंडल दिए हुए हैं उसके अंदर जो भी ज़िले होंगे वो डिक्लेयर हो जाएंगे। तो फिलहाल इतना ही आपको काम करना है। और इसमें मेरिट बेस पे शायद ये हो सकता है, क्योंकि उसमें से छांटे जाएंगे कि कितने बच्चों, कितने बच्चे क्वालिफाई करते हैं उस चीज़ों को सीट के हिसाब से, वो कितनी सीट खाली हैं और कितने बच्चे उसके अच्छे नंबर हैं, उन सीटों पर किन बच्चों का मतलब कौन बच्चे जाएंगे उस पर, ठीक है ना। तो आप Registration कर लेना। Registration का थोड़ा सा जो फॉर्म है वो इस तरीके से खुलेगा। देखो टेक्निकल दिक्कत थी, फ़ोटो तक जा नहीं जा रहे थे टेलीग्राम पे, स्क्रीनशॉट जैसे हम ले रहे थे, इसलिए थोड़ा सा बेकार आया है। तो अब टाइम कम है इसलिए हम फ़ोटो खींच के ऐसे बना रहे हैं। देखो नाम लिखवा रहा है ये, आपकी ईमेल आईडी पूछ रहा है, आपका फ़ोन नंबर पूछ रहा है, डिवीज़न छांट लेना पास का, सबसे पास का यहाँ पे अलीगढ़ है जहाँ से मैं बिलोंग करता हूँ। सेलेक्ट क्वालिफिकेशन छांट लेना, रोल नंबर डालना। अगर आपने मान लो आ, कोई UPPSC का एग्ज़ाम क्रैक करा है और आप इंटरव्यू की तैयारी करना चाहते हो तो यहाँ पे UPPSC का रोल नंबर डालना। अगर आपने कोई भी फॉर्म नहीं भर रखा है तो इसे खाली छोड़ देना। एड्रेस में डालना, जहाँ भी, जहाँ का भी आपका एड्रेस है, जिला है आपका, और यहाँ पे पूरा एड्रेस डाल देना अगले वाले कॉलम में, ठीक है। इस फॉर्म में से रिलेटेड।
है, आजमगढ़, बरेली, बस्ती, ये सब कुछ है। जो भी आपका पास का है वो आप डाल देना। इसके अंदर जितने ज़िले होंगे वो बाद में डिक्लेयर हो जाएंगे कि कहाँ पे आपकी क्लासेस चलेगी। उसके बाद ये सब कुछ करने के बाद आप दिखा देगा कि सक्सेसफुली आपने रजिस्टर कर लिया है। उसके तुरंत बाद जो डिस्क्रिप्शन में दूसरी लिंक है Login वाली, वहाँ पे जाना, क्लिक करोगे तो ईमेल आईडी और दस डिजिट का फ़ोन नंबर जो आपने फॉर्म फॉर्म में भरा था वो पूछेगा। तो यहाँ पे क्लिक करते ही आपको बता देगा कि आपका स्टेटस क्या है। देखो, साक्षात कक्षाओं के लिए, साक्षात मतलब जो ऑफलाइन कक्षाएं हैं उनके चयन हेतु ऑनलाइन परीक्षा का आयोजन 13 फरवरी को किया जाएगा, जिसकी समय सारणी निम्न है। अगर आपने NDA CDS का फॉर्म के लिए अप्लाई करा है तो 12 बजे दोपहर से और एक एक पी एम बारह से एक बजे तक, और UPSC UPPSC के लिए डेढ़ से ढाई बजे तक, ये सब कुछ है। इसका भी मैं थोड़ा कॉपी करने के बाद ना ये भी डिस्क्रिप्शन में ही डाल दूंगा, ठीक है। बाकी जितनी भी अपडेट इस फॉर्म से पता पता चलती रहेगी हम वहीं पे आपको डिस्क्रिप्शन में बताते रहेंगे, और कम्युनिटी सेक्शन में आप जाके इस पोस्ट के नीचे कुछ भी पूछ सकते हो, ठीक है ना। क्योंकि थोड़ा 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 करके ये आया है। अभी पहले सो लग रहा था कि मेरिट बेस पे होगा, ईमेल आईडी पे और वेरिफिकेशन वगैरह जाएगा, कहीं से कुछ क्लियर नहीं हो रहा था। हालांकि इसकी जो वीडियो है वो भी हमने पोस्ट कर दी थी अपने Telegram Group पे, और सारी अपडेट आपको देने की कोशिश करेंगे। बाकी कुछ आपको पूछना हो तो कमेंट कर सकते हो, और इसकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगी।